वेल नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका टेक Durable के फ्रेश एपिसोड में। तो अभी अपन बात करने वाले हैं static process scheduling के बारे में। आ, तो यहाँ पर बात करेंगे हम कैसे static process से शेड्यूल होती है। तो जल्दी शुरू करते हैं हमारा वीडियो, let's go Durable. तो फ्रेंड्स, अभी इसमें बात करते हैं कि क्या होता है static process scheduling में। स्टैटिक मतलब आप समझ गए होंगे कि जो चीज़ कभी चेंज ना हो, ठीक है ना, तो उसको बोलते हैं अपन स्टैटिक, ठीक है। तो in static scheduling the assignment of task to processor is done before the programming execution begins, ठीक है। तो static scheduling में क्या करते हैं अपन की असाइनमेंट होता है ना टास्क का, वो अपन प्रोसेसर्स में एग्जीक्यूशन से पहले ही कर देते हैं, ठीक है ना। तो एग्जीक्यूट करने से पहले ही अपन डिसाइड कर लेते हैं कि कौन कौन से टास्क जो है किसको करना है, ठीक है। Task will always be executed. अब जब पहले से डिसाइडेड है कि कौन क्या करेगा तो जो टास्क है वो हमेशा एग्जीक्यूट होगा ही होगा, ठीक है। Information regarding task execution time and processing resource is assumed to be known at the compile time, ठीक है। तो अब जो इन्फॉर्मेशन होती है टास्क के एग्जीक्यूशन टाइम की, मतलब कितना टाइम लगेगा उसको एग्जीक्यूट होने में, वो जो है अपन को है ना कंपाइल टाइम पे पता होता है कि भाई आ, किसको कितना टाइम लगने वाला है और किसको कितने रिसोर्स चाहिए होंगे, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर सब कुछ पहले से डिसाइड कर लेते हैं अपन। फिर उसके बाद अपने एडवांटेजेस क्या है इसके, तो time is known at the compile time, execution is superior. तो अपने को टाइम जो है पहले से पता होता है कंपाइल टाइम पे ही, और तो इस वजह से एग्जीक्यूशन जो होता है ना अपना सुपीरियर हो जाता है। और यहाँ पर हमें पता हो कि पता होता है कि एग्जीक्यूशन जो है होके ही रहेगा, ठीक है। सेकंड आता है अपना गारंटेड शेड्यूलिंग ऑन टाइम, ठीक है ना। तो ये अपने को गारंटी देता है कि ये शेड्यूलिंग जो होगी ना टास्क कंप्लीशन वो एकदम टाइम पे होगा, ठीक है। बात करते हैं कुछ डिसएडवांटेजेस की, तो ये इनफ्लेक्सिबल होता है। तो इनफ्लेक्सिबल आप समझ ही गए होंगे क्योंकि यहाँ पर सब कुछ पहले से डिसाइड होता है, तो टास्क के बीच में जो है आप जो कुछ भी चेंज नहीं कर पाएंगे, और यहाँ पर जो है आप कुछ भी नई चीज़ इसमें ऐड नहीं कर सकते एक बार एग्जीक्यूट करने के बाद। तो ये होता है इनफ्लेक्सिबल। और सेकंड आता है inefficient, can not use free time. तो मान लीजिए कभी प्रोसेसर फ्री हो गया तो वहाँ पर वो जो है उस टाइम को यूज़ नहीं कर सकता, क्योंकि यहाँ पर जो है सब पहले से डिसाइडेड है कि किस टाइम पे क्या एग्जीक्यूट होगा। फिर आता है loss C P U time, C P U time आपको लॉस होगा। फिर आता है low lower priority given more time, ठीक है। फिर कई बार क्या होता है कि मान लीजिए कोई टास्क जो इम्पोर्टेंट नहीं होता ना, उसको भी अपन जो है ज़्यादा टाइम दे देते हैं और अपना इम्पोर्टेंट टास्क जो है उसको कम टाइम मिलता है। तो कई बार ये होता है कि लोअर प्रायोरिटी जो वाले टास्क होते हैं ना उनको ज़्यादा टाइम मिल जाता है।
तो अभी अपन नेक्स्ट टॉपिक की जो बात करने वाले हैं वो है transaction execution, ठीक है ना, जो कि डिस्ट्रीब्यूटेड में कैसे होता है। मान लीजिए कोई भी ट्रांजैक्शन जो होगा दो प्रोसेसेस के बीच में वो कैसे होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आता है कि कैरेक्टरिस्टिक्स पे डिपेंड करता है कि पहला आता है इंडिपेंडेंट फेलियर मोड, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो है इंडिपेंडेंट फेलियर मोड होना चाहिए कि मान लीजिए अगर मान लीजिए टास्क जो है बीच में फेल होता है तो उसको जो है रिपोर्ट करना चाहिए कि भाई इंडिपेंडेंटली कि भाई जो है मैं जो है फेल हो चुका हूँ, ताकि जो है पूरा जो आ, पूरा जो system है वो पूरी तरीके से फेल ना हो, ठीक है। यहाँ पर कोई ग्लोबल टाइम नहीं होता है, नो ग्लोबल टाइम, और इनकंसिस्टेंट स्टेट्स होती है यहाँ पर, ठीक है। फिर होता है गोल्स। इसमें गोल्स आते हैं कि ये जो है अबॉर्ट कर सकते हैं अपने आप को किसी भी टाइम पे, मान लीजिए कि कभी भी ट्रांजैक्शन को रोक सकते हैं हम। और कॉन्करेंसी कंट्रोल मतलब कि अगर एक ही चीज़ को कोई दो प्रोसेसेस एक्सेस करना चाहती है तो उसको भी ये कंट्रोल कर सकता है, ठीक है। और आता है अपने दो तरह के ट्रांजैक्शन होते हैं यहाँ पर, flat transaction और nested transaction. Flat transaction में क्या होता है कि ये आपका क्लाइंट है और ये आपके सर्वर्स है, ठीक है ना। तो ये क्लाइंट और सर्वर के बीच में एक क्लाइंट तीन चार सर्वर से भी एक साथ कांटेक्ट कर सकता है, ठीक है। तो ये होता है अपना flat transaction. और nested transaction में क्या होता है कि अपने जो क्लाइंट और सर्वर है, ठीक है ना, तो यहाँ पर सर्वर मान लीजिए अपन ने क्लाइंट ने रिक्वेस्ट भेजी सर्वर को, अब यहाँ पर सर्वर जो है वापस से किसी और दूसरे सर्वर को रिक्वेस्ट भेज रहा है और वो जो सर्वर है वो किसी तीसरे सर्वर को रिक्वेस्ट भेज रहा है। तो इसी तरह से यहाँ पर काम हो रहा है कि यहाँ पर जो nested बन रहा है, एक nested लूप की तरह काम कर रहा है कि मान लीजिए एक के बाद एक रिक्वेस्ट जाए जा रही है और फिर जो उनसे जो आउटपुट आ रहा है वो क्लाइंट को मिल रहा है, ठीक है। तो ये होता है अपना nested transaction. और यहाँ आता है कि if client runs transaction then each transaction must complete before proceeding to next. मान लीजिए अगर क्लाइंट जो है किसी भी ट्रांजेक्शन को रन करता है तो हर एक ट्रांजेक्शन जो है पहले कंप्लीट होना चाहिए जब अपन जो है नेक्स्ट वाले ट्रांजेक्शन में जाएंगे, ठीक है। If transaction are wasted then the transaction at same level can run in parallel. अगर मान लीजिए दो ट्रांजेक्शन जो है सेम ही लेवल के है, ठीक है ना, मान लीजिए दोनों जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो वो जो है पैरेलल में रन कर सकते हैं, ठीक है ना। क्लाइंट यूजेस कोऑर्डिनेटर, तो अब क्लाइंट जो है यहाँ पर कोऑर्डिनेटर्स को यूज़ करता है जिससे कि वो हेल्प करते हैं उस ट्रांजेक्शन को रन करने में, ठीक है।
अब आता है एटॉमिक कमिट प्रोटोकॉल। तो यहाँ पर network can fail any time. यहाँ पर अपन कहते हैं कि नेटवर्क कभी भी फेल हो सकता है। तो in single phase no way of ensuring durability. तो अब अगर मान लीजिए नेटवर्क फेल हो गया तो यहाँ पर सिंगल फेज में कोई भी तरीका नहीं कि जिससे अपन ड्यूरेबिलिटी को इंश्योर कर सके। कि मान लीजिए हमने ट्रांजेक्शन करा तो अगर वो नेटवर्क फेलियर की वजह से फेल हो गया तो अभी आपको पता भी नहीं चलेगा कि वो ट्रांजेक्शन फेल हुआ या फिर क्लाइंट सर्वर तक वो मैसेज गया या नहीं गया, ठीक है, सिंगल फेज़ में। इन टू फेज़ में क्या होता है कि ड्यूरेबिलिटी होती है। टू फेज़ में क्या होता है कि आपका जो आपने जो रिक्वेस्ट भेजी सर्वर को, तो सर्वर आपको वापस से रिप्लाई बैक करता है कि मुझे वो रिक्वेस्ट मिली या फिर नहीं मिली, ठीक है ना। तो टू फेज़ में अपन ड्यूरेबिलिटी को इंश्योर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था इस वीडियो में। अभी अपन नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे कि आगे के टॉपिक्स क्या हैं। तो थैंक यू सो मच. अगर आपका वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को भी तो सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए वीडियोस लाता रहता हूँ। थैंक यू सो मच. जय हिंद, वंदे मातरम।